नमस्कार, मूव मीडिया में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अभिषेक तिवारी। chirag paswan ने जब से उपचुनाव लड़ने का ऐलान किया है तब से लेकर अब तक लगातार यह सवाल पूछे जा रहे थे कि chirag paswan आखिर किस पार्टी से गठबंधन करके चुनाव लड़ेंगे, किस चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि चुनाव चिन्ह और पार्टी को लेकर के अभी आधिकारिक लड़ाई जारी है। जवाब chirag paswan का भी सामने आ गया है। सुनिए chirag paswan ने क्या कुछ अपने जवाब में कहा है। chirag paswan ने मूव मीडिया से बातचीत करते हुए साफ साफ कहा है कि आखिर वो किन चुनाव चिन्हों के साथ उपचुनाव में ताल ठोकने वाले हैं। सुनिए पहले chirag paswan को। चिराग जी, उपचुनाव लड़ने का आपने ऐलान कर दिया है, उपचुनाव लड़ने का आपने ऐलान कर दिया है, लोग पूछ रहे हैं कि किस चुनाव चिन्ह पर उन, उन्होंने चुनाव लड़ने का ऐलान किया है।
tejashwi yadav और मीसा भारती पर
भाई पता चल जाएगा बंगला चुनाव चिन्ह, पता चल जाएगा जब हम लोग चुनाव लड़ेंगे। आज की तारीख में मैं बार बार मैं इस बात को कह रहा हूँ, आप सब जानकार लोग हैं भाई, आप लोग चुनाव आयोग जाइए, चुनाव आयोग में जाकर पूछिए कि क्या कोई विवाद है चुनाव चिन्ह को लेकर, क्या कोई विवाद है पार्टी के सिंबल को लेकर। और अगर कोई अगर इस तरीके की जानकारी आपके समक्ष आती है आप मुझे बताएं, क्योंकि मेरी जानकारी में तो अभी तक इस तरीके का कोई विवाद नहीं।
tejashwi यादव और मीसा भारती पर इल्जाम लगा है पैसे लेकर टिकट नहीं देने का, इस पे क्या कितनी सच्चाई है इस बात पे चिराग जी?
सवाल तो यह है कि जो chirag paswan दफ्तर नहीं जाते हैं,
देखिए, मैं कोई इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटी नहीं हूँ कि मैं बता सकूँ कि ये सही है कि गलत है।
पेपर हटाइए, पेपर हटाइए।
अगर कोई भी ऐसा इल्ज़ाम लगता है, मुझे लगता है कहना बहुत आसान होता है बट उसे प्रमाणित करना ज़्यादा ज़रूरी है। तो जांच हो और जो भी दोषी हो उनके ऊपर कार्रवाई हो।
अच्छा, आखिरी सवाल, आखिरी सवाल।
तो जिस पार्टी में अभी अंदरूनी लड़ाई चल रहा है, लड़ाई अभी कोर्ट तक पहुंच गई है, उसकी अभी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, आधिकारिक तरीके से अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन chirag paswan ने उपचुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है और chirag paswan ने अपने बयान में साफ कर दिया है कि वो बंगला चुनाव चिन्ह के साथ ही मैदान में उतरने वाले हैं। सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि आखिरकार बंगला चुनाव चिन्ह के साथ जब मैदान में उतरेंगे तो पशुपति कुमार पारस की राय क्या बनती है, जो अभी मौजूदा हालात के अनुसार लोजपा में दो गुट नजर आते हैं, एक पशुपति कुमार पारस का, दूसरा chirag paswan का। तो पशुपति पारस कभी भी कतई नीतीश कुमार के खिलाफ उम्मीदवार घोषित करने को लेकर के समर्थन नहीं दे सकते हैं, ऐसा आकलन लगाया जाता है। आखिरकार पशुपति कुमार पारस का क्या स्टैंड रहता है, क्या कुछ खास वो कहते हैं, वो हम आगे आपको बताएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.